आ, सबसे पहले कुमार, मैं आपकी तरफ ही रुख करना चाहूंगा, क्योंकि महाराष्ट्र की सियासत में विभागों के बंटवारे को लेकर लगातार खींचतान देखने को मिल रहा था, क्योंकि अब Ajit Pawar की मुलाकात Amit Shah से हुई है तो कोई फॉर्मूला तय हुआ है, को जो पेच फंसा हुआ था मंत्रियों के विभागों को लेकर, उसका समाधान?
देखिए, बिल्कुल कल Praful Patel और Ajit Pawar Delhi पहुंचे थे और मैं आपको बताऊं कि Amit Shah से जो बैठक हुई उस बैठक में ही Eknath Shinde और डिफ, डिप्टी सीएम Devendra Fadnavis से Amit Shah ने उन दोनों की मौजूदगी में फ़ोन पर बातचीत की और मोटे तौर पर यह आप मानकर चल सकते हैं कि महाराष्ट्र में राजनीतिक विवाद जो था पोर्टफोलियो को लेकर, मंत्रालय को लेकर, वो फिलहाल सुलझ गया है। एक से दो दिन की बात है, आज या कल में आप वहाँ देखेंगे कि एक मंत्रिमंडल जो विस्तार की भी बात है वो सेप लेगा और विभागों का आदान प्रदान, अदला बदली जो होता है वो हो जाएगा। मोटे तौर पर जो फॉर्मूला बना है, जो सोर्सेज के हवाले से खबर आई है, वो चार चार और दो का है। चार चार का मतलब शिंदे ग्रुप को चार मंत्री पद और, BJP को चार मंत्री पद और, और Ajit Pawar की पार्टी जो उनका हिस्सा है उसको दो मंत्री पद और, दस दस कैबिनेट, दस दस मंत्री शिंदे और BJP के पहले से हैं, इस लिहाज से BJP के चौदह, शिंदे के चौदह और Ajit Pawar समेत उनके कैंप के ग्यारह लोग मंत्री बन जाएंगे। रही बात मंत्रालय में हेवी वेट जो पोर्टफोलियो है, वित्त मंत्रालय Ajit Pawar को देने की जो बात है, उस पर भी लगभग सहमति बन गई है और जो बातचीत हुई है उसमें ये फॉर्मूला निकला है कि शिंदे ग्रुप और BJP दोनों अपने दो दो हेवी वेट जो मिनिस्ट्रीज हैं उसको छोड़ेंगे और वो NCP ग्रुप को में जो Ajit Pawar का ग्रुप है उनको, Ajit Pawar को और उनके मंत्रियों को मिलेगा। तो कुल मिलाकर अभी की जो राजनीतिक परिस्थिति थी, जो एक बहुत विवादास्पद मोड़ लेती हुई नजर आ रही थी, चूंकि दो तीन दिन से लगातार बैठक चल रही थी और विपक्ष लगातार तंज कस रहा था, उस चीज़ पे मोटे तौर पे अगर देखा जाए लार्जर पर्सपेक्टिव में तो अभी विराम लगता हुआ नजर आ रहा है, जो खबर सोर्सेज के हवाले से मिल रही है, यानी कि जो विवाद था वो खत्म है। लेकिन हाँ, ये चिंता की बात जरूर है कि चार चार मंत्री पद और मिल जाने से क्या शिंदे ग्रुप, चूंकि सबसे ज़्यादा अगर कहीं शिकायत है लोगों को, विधायकों की अगर बात करें तो शिंदे ग्रुप के अंदर है, चूंकि पहले से जो मंत्री बने हुए हैं वो मंत्री अभी तक बने हुए हैं, नए लोग जो उनके साथ है उनको भी यही लालच था कि वो मंत्री बनेंगे, हेवी वेट पोर्टफोलियो मिलेगा, लेकिन वो नहीं हो सका। और जाहिर सी बात है कि अब एक तीसरी पार्टी आ गई जिसमें कि हिस्से को बांटना है, मंत्रालय के हिस्से को बांटना है, तो कहीं ना कहीं जरूर जनसेवा की बात होती है, लेकिन हेवी वेट पोर्टफोलियोज के लिए लोग लड़ाई करते हैं। और अभी की जो स्थिति है, Amit Shah के दरबार में जब ये केस आया तो उसके बाद इसे सुलझा लिया गया है और एक दो दिनों के अंदर महाराष्ट्र में एक नए कैबिनेट का शेप आप देखेंगे। BJP और शिंदे दोनों अपने दो, दोनों आ, दोनों पार्टियां पार्टियों के मंत्रियों के पास जो प्रभार है उसमें से दो दो बड़े मंत्रालय छोड़कर Ajit Pawar और उनके कैंप को सौंपा जाएगा।
ठीक,
और इस तरह से अभी का ये प्रयास है कि इस मामले को सुलझा लिया जाए। आगे इसकी परिणति क्या होती है, शिंदे ग्रुप में ग्रुप में इसके बाद और क्या होता है, आगे विवाद बढ़ता है या थम जाता है, क्योंकि सीधे तौर पर Amit Shah ने कहा है Eknath Shinde को कि आपके विधायक आपकी जिम्मेवारी है और हिस्सा बराबरी का चल रहा है, लिहाजा आपको उनको संभाल कर रखना होगा। तो अब देखना होगा Eknath Shinde जो बैठक बुलाते हैं उसमें किस तरह से अपने विधायकों को संभालते हैं, तो ये एक आगे की बात होगी।
ठीक
लेकिन फिलहाल की स्थिति के अनुसार चार, चार और दो के आंकड़ों के साथ स्थितियां सुलझा ली गई है। BJP सोर्सेज का ये दावा फिलहाल है।
ठीक है, तो फॉर्मूला फॉर्मूला जो फॉर्मूला जो तय किया गया वो चार चार दो का तय किया गया, चार BJP, चार शिंदे शिवसेना गुट और दो Ajit Pawar.
जी।
क्या इसको लेकर सहमति बनेगी, ये आने वाला वक्त ही बताएगा।